So hello everyone, welcome to eLearnam. स्वागत है आपका eLearnam पे। होप कि आपको ये job updates and PhD sessions, training sessions वगैरह वगैरह के सेशंस आपको पसंद आ रहे होंगे। आप हर जगह अप्लाई करके इसका फ़ायदा उठा रहे होंगे, ठीक है। तो मैं यही रिकमेंड करूंगा, अगर आप, अ, किसी भी जॉब अपडेट, किसी भी पीएचडी रिलेटेड एडमिशन या किसी भी ट्रेनिंग रिलेटेड सेशन में अगर आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई करिएगा, क्योंकि आपको उसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा, ठीक है। तो उसी कड़ी में आग-, ब-, आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे कुछ लेक्चरर पोस्ट के बारे में, अ, from state selection board Orissa. जी हाँ, इस, अ, लेक्चरर पोस्ट के बारे में बात करेंगे from state selection board Orissa, ठीक है। पहले एक मैं समरी बता देता हूँ कि इसमें different different subjects like zoology, biochemistry, biotechnology के अंतर्गत डिफरेंट डिफरेंट लेक्चरर पोजीशन निकले हैं in the non government aided college, means ऐसे कॉलेजेस में जो नॉन गवर्नमेंट है लेकिन गवर्नमेंट उनको फंड करती है, ठीक है। तो उसमें लेक्चरर पोजीशन के लिए वैकेंसीज निकली है और इसके लिए मास्टर्स एलिजिबल है। मास्टर्स अगर आपने रिलेटिव फील्ड में किया तो इसके लिए एलिजिबल है। फॉर एग्जांपल अगर आप बॉटनी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने मास्टर्स बॉटनी में कर रखा है, है तो एलिजिबल है। अगर आपने एमएससी जूलॉजी में कर रखा है तो उसके लिए आप एलिजिबल हैं। और साथ ही साथ अगर आपने बायोटेक्नोलॉजी में एमएससी कर रखी है तो उसके लिए आप एलिजिबल है, ठीक है। और साथ ही साथ, अ, लाइक अगर आप उड़ीसा, ये सिलेक्शन लाइक ये लेक्चर पोस्ट फ्रॉम उड़ीसा है, लेकिन इसके लिए कोई भी इंडियन सिटीजन एलिजिबल है। लेकिन एक कैच ये है कि आपने किसी भी लाइक स्कूल में वन, वन से लेकर ट्वेल्थ तक अगर आपने उड़िया लैंग्वेज पढ़ रखा है तो ये उसके लिए ज़रूरी है, ठीक है। तो क्या क्या ज़रूरी है, मास्टर्स कर रखा हो आपने और साथ ही साथ किसी भी लेवल पे आपने उड़िया लैंग्वेज पढ़ रखा हो, और साथ ही साथ अगर आपने पीएचडी कर रखा है या फिर नेट, अ, क्लियर कर रखा है तो उसके लिए आपको एक वेटे, अलग से वेटेज दिया जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़-, बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में। ये पीडीएफ आपको शेयर कर दिया जाएगा, अप्लाई करने का लिंक भी शेयर कर दिया जाएगा। तो अब बाकी डिटेल में अगर आपको देखना है तो आप डिटेल में देख सकते हैं। मैं इसमें कुछ और भी डिटेल्स बताने जा रहा हूँ। तो इसमें देख सकते हैं स्टेट सिलेक्शन बोर्ड के थ्रू से आया है एडवर्टीज, आपको इस वेबसाइट पर जाके विजिट करके आपको अप्लाई करना है, ठीक है। रिक्रूटमेंट किसके लिए, lecturer post in non government aided colleges Orissa, ठीक है। जैसा कि पहले ही बताया, ये सारे पोजीशन नॉन गवर्नमेंट कॉलेज में है जिनको गवर्नमेंट फंड करता है, जो जिनको गवर्नमेंट एड करेगा। अ, इसमें जो सैलरी होगी, जो पे स्केल होगा वो रेंज करेगा forty four thousand to up to one lakh forty two thousand, ठीक है। तो इसमें डायरेक्ट पेमेंट पोस्ट है, डायरेक्ट आपको गवर्नमेंट से पेमेंट मिलेगी। ये नहीं कि अगर आपका गौ-, नॉन गवर्नमेंट कॉलेज में, में आपको लाइक पोस्ट किया जाएगा तो पेमेंट कहाँ से मिलेगा, लेकिन आपको डायरेक्ट पेमेंट होगा गवर्नमेंट के तरफ से। क्या पेमेंट होगा, पेमेंट होगा लेवल टेन का from forty four thousand up to one lakh forty two thousand, ठीक है। इस वेबसाइट पे जाके आपको अप्लाई करना है। अब बात कर लेते हैं important डेट्स की। तो ओपनिंग फॉर्म, फॉर्म जो होगा इलेवन सितंबर से ओपन हो चुका है और इसका लास्ट डेट है थर्टीन अक्टूबर, ठीक है। तो थर्टीन अक्टूबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ला-, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ला-, लास्ट डेट का वेट मत करिएगा, जरूर इसमें अप्लाई करिएगा।
अब बात कर लेते हैं वैकेंसीज के बारे में, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट में वैकेंसीज, सबसे कुछ जो आपके लिए जिसमें आप इंटरेस्टेड होंगे लाइक एंथ्रोपोलॉजी, तो इसके लिए ए वन सीट है, बायोटेक्नोलॉजी में वन सीट है, बॉटनी में टोटल 51 सीट्स है जिसमें कि एट एस सी एस टी, यहाँ पे वुमेन, इसमें बता दूं कि इसमें 33% सीट्स वुमेन के लिए रिजर्व्ड हैं, ठीक है। तो 33% सीट्स वुमेन के लिए रिजर्व्ड है। इन केस कोई भी लाइक कि एलिजिबल वुमेन नहीं मिलता है तो उस, उस सीट्स पे मेंस को एलिजिबल हो जाएंगे, उनको वहाँ पे मेंस को पोस्ट कर सकते हैं। तो वहीं पे डब्ल्यू का मतलब यहाँ पे कि वुमेन के, के लिए कितनी सीट्स रिजर्व्ड हैं, लाइक कि अगर इसमें एट एस टी के लिए है तो three S T women, S C के लिए सिक्स, ओ बी सी के लिए फोर और अनरिजर्व कैटेगरी में सेवनटीन सीट्स हैं, ठीक है। लाइक केमिस्ट्री के लिए उसी तरह केमिस्ट्री के लिए seventy five seats, commerce seventy three वगैरह वगैरह, डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट में डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट है, ठीक है। लाइक कि एक अगर आप कोई जूलॉजी में भी अप्लाई करना चाहता है तो जूलॉजी में टोटल थर्टी एट सीट्स हैं, इसमें ट्वेल्व जो है वुमेन्स के लिए रिजर्व है, बाकी ट्वेंटी सिक्स अनरिजर्व कैटेगरी में, ठीक है। तो इस लिस्ट में आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स के लिए कितनी सीट्स है और किस किन सीट्स पे रिजर्वेशन है S C, S T, women, O B C के लिए, तो सारी डिटेल्स दी गई है उसको, ठीक है। बढ़ते हैं और डिटेल्स के बारे में, ठीक है। तो जो एज लिमिट होगी वो एज लिमिट ट्वेंटी एज लिमिट है twenty one years to forty two years, ठीक है। इस एज लिमिट में अगर आप हैं, इस एज रेंज में अगर आप हैं, लाइक आपके आपकी मिनिमम एज ट्वेंटी वन ईयर्स होनी चाहिए और मैक्सिमम एज फोर्टी टू ईयर्स होनी चाहिए। अगर आप इस रेंज में हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। साथ ही साथ जो S C S C candidates होंगे उनके लिए five years, S T, O B C, ठीक है, S C, S T, O B C के लिए फाइव ईयर्स का रिलैक्सेशन है, लाइक कि वो फोर्टी सेवन ईयर्स तक के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, जो एज रेंज है ट्वेंटी वन ईयर्स आपकी से forty two maximum, like twenty two आपकी मिनिमम एज होनी चाहिए, फोर्टी टू मैक्सिमम एज होनी चाहिए। अगर आप S C, S T, O B C से हैं तो आपके पास फाइव ईयर्स का रिलैक्सेशन होगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो जैसे कि पहले मैंने बताया कि एजुकेशन आपके पास मास्टर डिग्री होना चाहिए in the relevant sector. Like अगर आप बॉटनी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो मास्टर डिग्री बॉटनी में होना चाहिए, जूलॉजी फील्ड में अप्लाई करना चाहते हैं तो मास्टर डिग्री आपकी जूलॉजी में होना चाहिए, बायोटेक्नोलॉजी में अप्लाई करना चाहते हैं तो master degree biochemistry, similar chemistry, Hindi में, लाइक जिस सब्जेक्ट में आप अप्लाई करना चाहते हैं उसमें आपके पास मास्टर डिग्री होना चाहिए या फिर कोई अलाइव फील्ड्स। और साथ ही साथ एटलीस्ट 55% मार्क्स आपके पास मास्टर्स में होना चाहिए, ठीक है।
और जो पीडब्ल्यू कैंडिडेट्स या फिर schedule caste schedule tribe candidates होंगे 50% तक अगर है तो वो एलिजिबल हैं, ठीक है। तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 55% होना चाहिए एमएससी में, और जो रिजर्व कैटेगरी से या पीडब्ल्यू कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 50% होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं टेस्ट पेपर पैटर्न की। बात कर लेते हैं क्या पेपर पैटर्न होगा। तो पेपर पैटर्न में तीन चीजें होंगी, career, written, viva voce. Career, written, viva voce. इन सबसे पहले जो कैरियर में इन्होंने बोला है कि अगर आपके पास पीएचडी है, अगर आपने पीएचडी कर रखा है तो आपके पास 25 मार्क्स आपको कैरियर मिल जाएगा। और अगर आपने एमफिल या फिर जेआरएफ या नेट क्वालिफाई करना कर रखा है तो आपको 10 मार्क्स ऐसा बोनस मिलेगा, ठीक है। अगर आपने सिर्फ मास्टर्स कर रखा है या फिर नेट नहीं है तो कोई बोनस मार्क्स नहीं मिलेगा। अगर आपने पीएचडी कर रखा है तो आपको 25 में 25 बोनस मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने नेट क्वालिफाई कर रखा है या जेआरएफ क्वालिफाइड कर रखा है तो आपको 10 मार्क्स मिलेंगे। और जो रिटर्न होगा वो 150 मार्क्स का होगा, वाइवा वॉइस जो इंटरव्यू होगा वो 25 मार्क्स का होगा। तो टोटल कितना हो गया, 200 मार्क्स, ठीक है। तो जिन्हों, जिन्होंने, जिनके पास सिर्फ जेआरएफ है उनको इस मार्क्स कंप्लीट करना पड़ेगा। जिन्हें सिर्फ मास्टर का रखा है तो उनको यहाँ पर रिटर्न और वाइवा वॉइस में अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं आप यहाँ आपका सिलेक्शन हो। तो बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ होंगे। तो सारे एग्जामिनेशन सेंटर उड़ीसा में होंगे, कहीं बाहर नहीं होंगे, लाइक बालासोर, बरहमपुर, भुवनेश्वर, बोलागीर, कटक, जयपुर, संबलपुर यहाँ पे होंगे। और एप्लीकेशन फीस 500 होगी, ठीक है। और जो रिजर्व कैटेगरी होगी 200 फीस, ठीक है। तो एप्लीकेशन फीस 500 होगी फॉर अनरिजर्व कैटेगरीज, और जो भी रिजर्व कैटेगरी स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए फीस होगी 200 कैंडिडेट्स, ठीक, 200 रुपीज़, ठीक। प्रोसीजर, प्रोसीजर आप सेम रहेगा, जो एप्लीकेशन लिंक दी गई है वहाँ पे आपको अप्लाई करना होगा। और एक और दो एलिजिबिलिटी कंडीशंस और भी थी, लाइक कि candidate must be citizen of India. ये जरूरी नहीं है कि आप उड़ीसा के उड़ीसा सिटीजन हो, अगर इंडिया किसी भी स्टेट के सिटीजन हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बस कैच ये है कि आप किसी भी लेवल पे आपके पास उड़िया लैंग्वेज में आपने पास कर रखा है एग्जाम, लाइक कि मिडिल स्कूल में आपने उड़िया पढ़ रखा हो, मैट्रिकुलेशन में आपने उड़िया पढ़ रखा हो, या फिर क्लास सेवेंथ में आपने उड़िया या अब उसमें उड़िया पढ़ रखा हो, या फिर किसी भी मिडिल इंग्लिश स्कूल में आपने उड़िया पढ़ रखा हो, तो लाइक, लाइक, स्कूल या ग्रेजुएशन में आपके पास उड़िया ऐसा सब्जेक्ट किसी भी लेवल पे होना चाहिए। तो ये दो अदर एलिजिबिलिटी कंडीशंस थी, ठीक है। और बाकी बट मोटा मोटा डिटेल्स मैंने बता दिया है। अगर आपके, आपको और भी कोई डिटेल्स चाहिए तो आप इस पीडीएफ को पढ़ सकते हैं। कोई भी अगर आपके पास क्वेरी तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ऐसा समरी में बता दूं कि ये लेक्चरर पोस्ट है from state selection board Odisha in the non government funded aided college, like कि ऐसे कॉलेजेस जो नॉन गवर्नमेंट है लेकिन उनको गवर्नमेंट फंड करेगा, उसके लिए एलिजिबिलिटी होगी masters in the relevant subject like botany, zoology, biochemistry. Age limit होगी 21 इयर्स टू 42 इयर्स, ठीक है। एप्लीकेशन फीस होगी 500 फॉर अनरिजर्व कैटेगरी एंड 200 फॉर रिजर्व कैटेगरी। और साथ ही साथ आप इंडियन सिटीजन होना चाहिए और साथ ही साथ किसी भी लेवल पे आपने उड़िया ऐसा सब्जेक्ट पढ़ रखा हो, ठीक है। तो काफ़ी डिटेल्स बता दी गई हैं। अगर इसके बाद भी अगर आपके पास कोई क्वेरी है तो उसे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, उसको सॉल्व करने की ज़रूर कोशिश करेंगे, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो उसे लाइक करिए, शेयर करिए और अपने उड़िया फ्रेंड के साथ सब स्पेशली शेयर करिएगा, ठीक है। तो take care, bye bye and stay tuned.